कि वर्ब क्या होती है, action word क्या होता है, जब तक हम यह नहीं जानते हैं, हम grammar के sentences या tense नहीं सिख सकते हैं, तो आएए सिखते हैं, वर्ब क्या होती है, या action word क्या होती है, कोई भी काम जो भी हम करते हैं, उसको हम वर्ब कहते हैं, हिंदी में इसको हम क्रिया कहते हैं, तो एसा वर्ड जो किसी action के बारे में बात करता हो उसको हम वर्ब कहते हैं जिस शब्द से किसी काम के होने का ज्यान होता हो उसे हम वर्ब कहते हैं उसे हम action कहते हैं यहां पर हम कुछ examples देखेंगे इसके जिसे की go eat play come run etc go मतलब जाना होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना इसके लिए हम go word काम मिलेते हैं eat means कोई भी चीज खाना कम मतलब किसी जगह के अंदर जाना और run means दोड़ना प्ले प्ले अर्थात कोई भी गेम आधी खेलना इस तरह से unlimited verbs हैं basically जो verbs होती है वह आप किसी भी बुक से study करके 100-200 verbs की practice कर सकते हो हम examples को sentences verbs के example को sentence में यूज़ करके भी देख सकते हैं जैसे राम प्लेज राम खेलता है मोहन गोज तू स्कूल मोहन स्कूल जाता है तो इस तरह से बिना verb के हम sentence नहीं बना सकते हैं and there are three forms of verbs वर्ब की three form होती है और एक और form होती है साथ में जिसको हम ing form या present participle form भी कहते हैं तो देखिए सीखते हैं क्या होती है वर्ब की forms present form past form past participle form और present participle form present form को हम first form भी कहते हैं past form को हम second form भी कहते हैं past participle form को हम third form form भी कहते हैं और present participle form को हम ing form भी कहते हैं यह वर्ब की जो three form होती हैं उनकी भी अलग-अलग categories हैं तो पहले हम सिखते हैं यह first category उसकी होती है कि इसके अंदर तीनो form अलग-अलग होती है जैसे कि go, went और gone और ing form में यह होता है कि वर्ब की first form के साथ हम ing जोड़ देते हैं तो वह वर्ब की ing form बन जाती है वैसे ही eat, add, eaten यह हो गई वर्ब की तीनो form और यह तीनो form अलग-अलग हैं इसलिए हम इसको first category में रखते हैं second verb की form ऐसी होती है जिसके अंदर कोई भी दो form एक जैसी होंगी जैसे कि play, played और played यहां पर second form और third form एक जैसी है इसलिए हमने इसको second category में रखा है once again, come, can, come यहां पर first form और third form एक जैसी है इसलिए हमने इसको second category में रखा है और third category में ऐसी verb आती है जिनकी तीनो form एक जैसी होती है for example, cut, cut, cut. यहां पर तीनो वर्ब की form के अंदर spelling में कोई change नहीं आया है same word तीनो form में काम आता है और जहां तक हम देखते हैं ing form है ing form के अंदर cut का बन गया है cutting इसमें double t आ गया है तो इसा जरूरत के हिसाब से होता है उसमें हमको अलग-अलग word में अलग-अलग verbs में ध्यान रखने की जरूरत होती है तो अब तक आप समझे गए होंगे कि जो वर्ब होती है उसकी कितनी form होती है वर्ब किसे कहते हैं वर्ब के examples क्या होते हैं वर्ब की importance क्या है बिना verbs के हम sentences नहीं बना सकते हैं बिना verbs के हम tense नहीं सीख सकते हैं तो once again we will revise it एक बार फिर से हम इसको revise करते हैं वर्ब का मतलब क्रिया होता है जिससे हमको किसी क्रिया का ज्यान हो उसे हम वर्ब कहते हैं एक्जामपल है गो अर्थात जाना इट अर्थात खाना प्ले अर्थात खेलना कम अर्थात आना गो स्वरी रन अर्थात किसी जगह पर दोड़के जाना उसको कुछ sentences से भी हम समझ सकते हैं कि वर्ब के एक्जामपल को sentence से समझ सकते हैं राम प्लेज राम खेलता है यहाँ पर प्लेज एक वर्ब है एक एक्शन है अगर हम वर्ब को sentence से निकाल देते हैं तो sentence सेंटेंस होता है राम और एक सब्जेक्ट है यहां पर एक्शन कोन सी है प्लेज्ट राम खेलता है didnt चाहिए यहापर महण की आश chunky जाता है गोह निकाल देते की निकाल देते हैं तो हैं तो गिंगत भihat अगर हम्सेंटेंस नहीं चाहिए इस HE N等一下 sentence. अब हमको देखना आई है कि Verb की Forms कितनी होती हैं, तो Verb की 3 Forms होती है, जिसको अलग-अलग Tenses में काम में लिया जाता है अगर हमको Verb की Forms नहीं आती है, तो हम Tenses नहीं सिख सकते हैं, या Proper English की Practice नहीं कर सकते, English नहीं बोल सकते हैं, तो आएये देखते हैं क्या होती है, और उनकी क्या क्या category है. तो वर्बक 2 फोर्म होती है, present form, hints first form, past form , अर्था zweiten form, past participle form, अर्था third form, एक और form होते हा, जिसको हम उसकी ing form कहते हैं, इसे बोलते है, present participle form. Go अर्था जाना होता है, उसकी इस तरह से गो वेंट गॉन और आएंजी फॉर्म है गॉइं आएंजी फॉर्म बनाना बहुत ही सरन है इसमें हम कुछ नहीं करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म केंदर आई एंजी जोड़ देते हैं तो आएंजी फॉर्म बन जाती है, it, at, eaten, और eating, इसके अंदर हमने देखा कि इसकी तीनों फॉर्म अलग अलग है, first फॉर्म अलग, second फॉर्म अलग और third फॉर्म अलग, दूसरी तरह की जो वर्प्स हैं, उसके अंदर दोफॉर्म एक जैसी मिलेंगी, play, played, और played, इसमेर 2 फॉर्म और 3 फॉर्म एक जैसी है इसलिए इसको हमने second category में रखा है तीसरी तरह की form होती है जिसके अंदर तीनों form एक जैसी होती है इसलिए कट कट और कट और कटिंग इसकी ing form है तो इस तरह से अब तक आप यह समझ चुके होंगे कि वर्ब क्या होती है वर्ब के सेंटेंस में क्या importance है अगर किसी सेंटेंस से वर्ब को हटा दिया जाए तो वह sentence ही नहीं रहता है और उसके बाद वर्ब्स की कितनी forms होती है और वर्ब्स की forms जो होती है उसकी categories क्या क्या होती है खूर विजस तर वर्ब्स की कि अबढ़कर प्रभड़ क्या है वर्ब्स की अबर्स की अब कर दो द्रोड़ क्या है टेया जाएक टेया श्यट।